हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का आपके अपनी चैनल Delta Trading Official में। तो चलिए इस वीडियो में बात करेंगे कि निफ्टी का फ्राइडे के दिन में इंट्राडे में मोमेंटम कैसा था और उसे अपन कैसे कैप्चर कर सकते थे, और उसके बाद बात करेंगे मंडे के लिए इंट्राडे के लिए ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स अपन को देखने को मिल सकते हैं जिनके ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे एक अपन को बहुत अच्छी ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल सकती है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जहां पे आपको डेली निफ्टी और बैंक निफ्टी के प्रेडिक्शंस की वीडियो मिलती है। और साथ में हर सैटरडे को हम वीकली एनालिसिस डालते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी का, और संडे को क्रूड ऑयल की वीकली एनालिसिस और नेक्स्ट वीक के लिए इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ऐसे एजुकेशनल कंटेंट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब।
तो दोस्तों अभी पहले निफ्टी के फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम के चार्ट में और एक हमें गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलती है फ्राइडे के दिन। उसके बाद एक हमें छोटा सा अपसाइड का या फिर बोल सकते हैं गैप फिलिंग देखने को मिली। पूरा गैप फिल नहीं हुआ पर थोड़ा सा एक हमें अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिला और ऊपर से हमें रिजेक्शन लेके एक डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिला था। इंपॉर्टेंट लेवल ऑफ सपोर्ट जो अपन को देखने को मिला था थर्सडे वीकली एक्सपायरी के दिन वो था ये वाला लेवल, क्योंकि यहाँ से एक हमें सपोर्ट लेके ऊपर का एक बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे करते हुए देखने को मिला था निफ्टी। तो जैसे ही इस लेवल का वापस से ब्रेकडाउन हुआ जो कि है twenty two thousand sixty five का लेवल, तो वहाँ से एक अपन को वापस से एक डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिला है। और जैसे ही ये लेवल ब्रेकडाउन हुआ है वहाँ से अगर अपन देखेंगे तो एक हमें one way momentum one thirty four points के आसपास की देखने को मिली है। तो जो भी ये लेवल ऑफ सपोर्ट मार्क किए होंगे जिसको अपन ने थर्सडे वाली वीडियो को मैंने डिस्कस किया था, तो एक हमें बहुत अच्छी डाउन साइड की मोमेंटम देखने को मिली होगी। और अगर उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे एक अपन को थोड़ा सा कंसोलिडेशन देखने को मिला और एक अपन को यहाँ पे डाउन साइड की ट्रेंड लाइन बनती हुई देखने को मिलती है, जिसको अगर अपन ऐसे मार्क करते तो एक बहुत अच्छी हमें ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही थी, जिसमें बार बार हमें रेजिस्टेंस लेके एक डाउन साइड का मोमेंटम करते हुए देखने को मिला था। और इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट अराउंड बारह बज के पैंतालीस मिनट वाली कैंडल से हुआ और वहाँ से एक अपन को फिर से एक अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिला है जो कि अराउंड सेवेंटी एट पॉइंट्स के आसपास का। उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे एक अपन को फिर से एक रेंज बाउंड मार्केट देखने को मिला है और लास्ट में हमें क्लोजिंग देखने को मिली है twenty one thousand nine hundred ninety six की, मतलब कि ट्वेंटी टू थाउजेंड के साइकोलॉजिकल लेवल के नीचे हमें क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो ये था निफ्टी का फ्राइडे के दिन का इंट्राडे में मोमेंटम का एनालिसिस। अब चलिए चलते हैं पहले डेली टाइम फ्रेम में और वहाँ देखेंगे कि लॉन्ग टाइम फ्रेम में कैसा क्या प्राइस एक्शन बना रहा है निफ्टी। तो दोस्तों अपन निफ्टी के डेली टाइम फ्रेम के चार्ट में और जो हमें फ्राइडे कैंडल देखने को मिली है वो एक हमें इनसाइड कैंडल बनती हुई देखने को मिली है, क्योंकि जो थर्सडे की कैंडल की रेंज है उसी के अंदर में फ्राइडे के दिन थोड़ा सा मोमेंटम देखने को मिल रहा था। तो इसी वजह से यहाँ पे एक अपन को एक इनसाइड कैंडल देखने को मिली जिसमें कि अपन को सिंपल ये स्ट्रैटेजी देखने को मिली। डाउन साइड में अगर twenty one thousand nine hundred break down करे तो एक हमें डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है, जिसमें कि पहला टारगेट रहेगा twenty one thousand seven hundred eighty का और इसके नीचे सस्टेन करता है सीधे फिर अगला अगला target twenty one thousand five hundred तक का देखने को मिल सकता है। अप साइड में अगर इनसाइड का हाई ब्रेकआउट करे जो कि है twenty two thousand two hundred का लेवल, तो एक हमें यहाँ से ऊपर का मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है, जिसमें कि सीधा टारगेट फिर ऑल टाइम हाई तक का देखने को मिल सकता है जो कि है twenty two thousand two hundred twenty five का लेवल। और जब तक इस रेंज में ही हमें देखने को मिले तो यहाँ पे अपन को थोड़ा सा वॉलेटाइल मोमेंटम या फिर बोल सकते हैं साइडवेज मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो ये था निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम एनालिसिस कि अपन को आने वाले दिनों में कैसा क्या मूवमेंट और कहाँ तक के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं।
अब चलिए चलते हैं फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम में और वहाँ डिस्कस करेंगे मंडे के लिए इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स। तो दोस्तों अपन आ गए निफ्टी के फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम के चार्ट में। सबसे पहले अपन बात करें कि अपसाइड की मूवमेंट अपन को कहाँ देखने को मिलेगी। अपसाइड में अगर ये वाला लेवल ब्रेकआउट करे जो कि है around twenty two thousand sixty के आसपास का लेवल, तो एक हमें ऊपर का मोमेंटम देखने को मिल सकता है निफ्टी में, जिसमें कि फर्स्ट टारगेट रहेगा ये वाला लेवल जो कि है twenty two thousand one hundred twenty का। और अगर इसको भी सस्टेन करता है तो सीधे फिर अपना अगला target twenty two thousand one hundred seventy तक के देखने को मिल सकते हैं। और जो अपना थर्ड टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर सीधे twenty two thousand two hundred का लेवल। और अगर इसका ब्रेकआउट करता है तो सीधे फिर अपना अगला टारगेट ये वाला लेवल रहेगा जो कि है twenty two thousand two hundred sixty का लेवल। और जो अपना फाइनल टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर सीधे ये वाला लेवल जो कि है twenty two thousand three hundred sixty के आसपास का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स थे अपसाइड में, अगर ट्वेंटी टू थाउजेंड सिक्सटी के लेवल को अपसाइड में ब्रेकआउट करता है तो। अब चलिए देखते हैं डाउन साइड की मूवमेंट अपन कहाँ देखने को मिलेगी। डाउन साइड में अगर ये वाला लेवल ब्रेकडाउन करे जो कि around twenty one thousand nine hundred seventy three का लेवल, तो इसके नीचे का अपन को डाउन साइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है, जिसमें कि फर्स्ट टारगेट रहेगा ये वाला लेवल जो कि है twenty one thousand nine hundred thirty का। और अगर इसको भी ब्रेकडाउन करता है तो सीधे फिर अपना अगला टारगेट ये वाला लेवल रहेगा जो कि है twenty one thousand nine hundred का लेवल। और अगर इसके नीचे सस्टेन करता है तो मैं पहले चार्ट को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, क्योंकि इस लेवल के नीचे अपन को बहुत दिनों बाद ट्रेड होते देखने को मिलेगा निफ्टी। तो दोस्तों जो अपना थर्ड टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर सीधे ये वाला लेवल जो कि around twenty one thousand eight hundred sixty का लेवल। और अगर इसके नीचे भी सस्टेन करता है तो जो अपना फोर्थ टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर सीधे ये वाला लेवल जो कि around twenty one thousand eight hundred twenty five का। और अपना फाइनल टारगेट रहेगा ये वाला स्विंग लेवल जो कि है around twenty one thousand seven hundred ninety का लेवल। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स थे डाउन साइड में। अगर twenty one thousand nine hundred seventy five के लेवल को डाउन साइड में ब्रेकडाउन करता है निफ्टी, तो अगर निफ्टी इस रेंज में ट्रेड करे जो कि ये वाला रेंज, तो ये अपन के लिए साइडवेज मोमेंटम रहेगा और ऐसे साइडवेज मोमेंटम में अपन को प्रीमियम डिके भी देखने को मिल सकता है। तो तो इसीलिए ऐसे जोन में ट्रेड करने से बचे। और किसी डायरेक्शनल मूव के लिए या तो पहले अपन इस लेवल के ब्रेकआउट होने का वेट करेंगे जो कि है ट्वेंटी टू थाउजेंड सिक्सटी के लेवल अपसाइड में, या फिर डाउन साइड में ये वाला लेवल ब्रेकडाउन करें जो कि around twenty one thousand nine hundred seventy three का लेवल, तो एक हमें बहुत अच्छी ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल सकती है जिस तरफ भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करे निफ्टी। अब चलिए देखते हैं कोई इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन बन के आ रही है कि, तो उसे भी पर मार्क करने की कोशिश करेंगे। डाउन साइड से एक अपन को यहाँ से ट्रेंड लाइन बनती हुई देखने को मिली, जिसको अगर अपन ऐसे मार्क करेंगे तो बहुत अच्छी ट्रेंड लाइन डाउन साइड में देखने को मिल रही है। अभी ये दूर है ट्रेडिंग लेवल के, पर एक हमें अच्छी डाउन साइड की सपोर्ट की तरह ट्रेंड लाइन देखने को मिल रही है। अप साइड से अगर अपन ये वाली ट्रेंड लाइन मार्क करेंगे तो एक हमें ऊपर से भी एक बहुत अच्छी ट्रेंड लाइन बनती हुई देखने को मिल रही है। तो जिस तरफ भी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो उस तरफ एक अपन को अच्छी मोमेंटम देखने को मिल सकती है निफ्टी में। तो इन दोनों इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन्स को आप अपने चार्ट पे जरूर मार्क करें। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको लेवल्स और एनालिसिस समझ में आएगा और आप इन लेवल्स को अपने चार्ट पे मार्क करके रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट के हिसाब से एजुकेशनल यूज़ के लिए मार्क करेंगे। हमारे फ्री एजुकेशनल टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करें, जहाँ हम इंट्राडे के लिए लेवल्स, ट्रेंड लाइन्स और एजुकेशनल चार्ट्स पोस्ट करते हैं। तो हमारे फ्री एजुकेशनल टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन करें। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।